Hello guys, welcome back to this channel. Safal Hogi Teri Aradhna serial में आराधना के सामने हुआ बहुत बड़ा खुलासा। Safal Hogi Teri Aradhna serial में आराधना पार्टी में दामिनी की साड़ी पहनकर आ जाती है और जब माधव आराधना को दामिनी की साड़ी पहने हुए देखता है तो माधव आराधना पर बहुत गुस्सा करता है। उसे ये बात बर्दाश्त नहीं होती कि उसकी वाइफ की साड़ी कोई और पहने। माधव आराधना से कहता है कि ये मेरे वाइफ की साड़ी है, इसे पहनने की तुमने जुर्रत कैसे की। माधव गुस्से में आराधना से कहता है कि मेरी वाइफ की साड़ी क्यों पहनी है तुमने, क्या तुम उसकी बराबरी करना चाहती थी, तुम उसकी जगह लेना चाहती थी, उसके जैसे दिखना चाहती थी। माधव आराधना को और भी काफ़ी कुछ भला बुरा कह देता है, लेकिन बाद में माधव को ये पता चलता है कि इसमें आराधना की कोई गलती नहीं है, उसे ये साड़ी पहनने के लिए डिम्पल ने दी थी। इतना सब भला बुरा सुनने के बाद आराधना वहाँ से जाने लगती है। तभी माधव आराधना को रोककर उससे माफ़ी मांगने लगता है। माधव आराधना से कहता है कि जो कुछ भी हुआ गलतफहमी की वजह से हुआ, जैसे मैंने तुमसे बात की मुझे वैसे बात नहीं करनी चाहिए थी। इसके बाद माधव आराधना को गिफ्ट देने लगता है। तभी आराधना की नज़र दीवार पर लगी हुई दामिनी की फ़ोटो पर पड़ती है, जिसे देखकर आराधना काफ़ी हैरान हो जाती है। आराधना कहती है कि ये तो दामिनी जी की फ़ोटो है, मतलब साहब जी विनायक के पापा हैं। तो इस तरह से आराधना को पता चल जाता है कि माधव ही विनायक का पिता है। अब देखना ये है कि क्या आराधना माधव को ये सच बता देगी कि विनायक माधव का बेटा है, या फिर आराधना माधव को बिना सच बताए विनायक को अपने साथ लेकर चली जाएगी। आप सब की इस पर क्या राय है हमें कमेंट करके बताएं और ये भी बताएं कि आप सब इस सीरियल के आने वाले एपिसोड को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और ऐसी ही और अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.